Hey everyone, welcome back to my another UPSC blog. I hope कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे और आप लोगों की स्टडी भी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज का ब्लॉग शुरू होता है सीधे कॉफ़ी से, क्योंकि अभी जब मैं पढ़ाई करने बैठूँ तो बिल्कुल भी नींद ना आए, इसकी वजह से मैंने सबसे पहले कॉफ़ी बना लिया। तो जब मैंने दूध उबालने के लिए रखा तो देखा कि सस्पेन का एक हाथ टूट चुका है। तो फिर भी मैंने कोई नहीं, इसमें मैंने पहले दूध बॉईल करने के लिए रख लिया और यहाँ पे मैं कॉफ़ी को मिक्स कर ली, थोड़ी सी चीनी और कॉफ़ी को डाल के अच्छे से मिक्स कर ली। कॉफ़ी का क्या है ना कि जितने अच्छे से मिक्स करो ना उसकी टेस्ट उतनी अच्छी आती है। तो मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे कॉफ़ी ले लिया और कॉफ़ी लेके सीधे गए बालकोनी पे, थोड़ा सा बाहर की हवा को इंजॉय किया। उसके बाद से मैं अभी करूँगी अपना स्टडी को कंटिन्यू। तो यहाँ पे गए बालकोनी पे, जिससे बाहर की नज़ारे बहुत ही अच्छा लग रहा था और हवा भी बहुत ठंड ठंड चल रही थी, मौसम भी काफ़ी अच्छा हो रहा है। और यहाँ पे अभी बहुत ही कम लोग दिख रहे हैं क्योंकि रात हो चुकी है। तो उसके बाद से मैं यहीं पे खड़ा होकर कॉफ़ी वगैरह पी ली। उसके बाद से आ जाते हैं अपने टेबल पे और सबसे पहले अपना पहला स्लॉट में करेंगे क्लास। तो यहाँ पे मेरा हिस्ट्री का क्लास चल रहा है, तो सबसे पहले क्लास को कर लेते हैं, उसके बाद बाकी चीज़ें करेंगे। तो आज सर क्लास में पढ़ा रहे थे तो उसमें किसी बच्चे ने पूछा कि यूपीएससी अपने सिलेबस से बाहर के भी सवाल पूछते हैं। तो सर ने बताया कि ऐसा नहीं होता यूपीएससी में, जैसे कि प्री में सिलेबस से बाहर के सवाल नहीं होते हैं, लेकिन सर ने ऐसा कहा कि उनके 20-25 साल के अनुभव के अकॉर्डिंग एक बार ऐसा हुआ है कि प्री में यूपीएससी सिलेबस से बाहर का सवाल पूछा था, लेकिन मेंस में सवाल सिलेबस से बाहर भी पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे सर बताए तो ये चीज़ों के भी नॉलेज हो गई। उसके बाद सबसे पहले मैंने क्लास ख़त्म करने के बाद पानी पिया और पानी पीने के बाद अभी अपना दूसरा स्लॉट शुरू करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि दूसरा स्लॉट में अभी क्या हम स्टडी कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं आ गई थी, टेबल से आ गई थी थोड़ा बेड पे बैठ के रिलैक्स करके पढ़ाई करने के लिए। तो यहाँ पे एम लक्ष्मीकांत से मैंने ना एक चैप्टर कवर किया, तो उसको मैंने बहुत ही अच्छे से मैंने चीज़ों को कवर किया। इसके नोट्स नहीं बनाए बट कुछ पॉइंट को मैंने लिख लिए, क्योंकि क्या होता है ना लिखते वक्त मुझे चीज़ें ज़्यादा याद होती है, तो बीच बीच में कुछ मुझे मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट लगता है तो उसको लिख लेते हैं एक दो बार, तो उससे मुझे अच्छे से याद हो जाता है। तो चलिए इस चैप्टर को सबसे पहले जल्दी से कवर कर लेते हैं।
फिर उसके बाद मुझे कुछ खाने का मन था तो मैं किचन में आ गई थी तो कुछ फ्रूट्स रखे हुए थे, जिसमें से मैंने थोड़े से फ्रूट्स लेके आ गई थी टेबल पे। और यहाँ पे जब मैं फ्री टाइम में होती हूँ तो ध्रुव सर के जो वीडियो होते हैं उसको मैं बहुत ही इंजॉय करती हूँ, बहुत ही अच्छे से करंट न्यूज़ उनके होते हैं और बहुत ही अच्छे से वो समझाए हुए होते हैं। तो यहाँ पे मैं वीडियो देखते हुए मैं अपने फ्रूट्स को खा ली। तो अभी आप लोगों को बताऊंगी कि बहुत ही मतलब मेरे व्यूअर के ये सवाल होते हैं कि दृष्टि में अगर कोई ऑनलाइन एडमिशन लेना चाहता है तो उसकी क्या फैसिलिटी है और उसमें मतलब क्या-क्या सुविधाएं मिलते हैं। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी। ऐसे मैं बहुत सारे वीडियो में बताई हूँ बट आप लोग ध्यान से देखते नहीं और मैं भी भूल जाती हूँ किस ब्लॉग में है जिसको आप लोगों के साथ बता सकूँ। तो इसमें मैं आप लोगों को एक बार क्लियर कर देती हूँ। जो दृष्टि में एडमिशन लेना चाहता है ऑनलाइन उसका फ़ीस है एक लाख और कोर्स का नाम है जीएस फाउंडेशन कोर्स। इसका वैलिडिटी जो है तीन वर्ष के लिए है और आप प्रतिदिन आप जितनी बार चाहें क्लास को देख सकते हैं, अनलिमिटेड है। कोर्स जो है 18 से 20 महीने में ख़त्म कर दिया जाता है और प्रतिदिन एक क्लास लाइव आता है जो दिल्ली से लाइव होता है। 1200 घंटे की 500 प्लस कक्षाएं होती हैं बहुत ही बेसिक स्तर से, जो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। प्रत्येक खंड के नोट्स मिल जाते हैं। तीन वर्ष तक प्रति माह आपको मासिक जो पत्रिकाएं हैं वो दृष्टि की तरफ से आपको मिल जाएगी। प्रीलिम्स के जो प्रैक्टिस सेट है उसके छः पुस्तक मिलते हैं, करंट अफेयर्स के मिलते हैं, कुछ ऑनलाइन टेस्ट भी हैं जिसमें पचहत्तर जनरल स्टडी के और पंद्रह सी सेट के, मेंस आंसर राइटिंग के भी टेस्ट मिल जाते हैं। तो आपके जितने भी चीज़ हैं ना वहाँ से कवर कर लिए जाते हैं। अगर कोई भी वहाँ पे एडमिशन लेना चाहता है तो ले सकता है, बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है। अगर ऑनलाइन में लेना चाहते हैं तो बहुत ही सारी चीज़ें आपको वहाँ से मिल जाएगा, कोई भी चीज़ें आपको नहीं छूटेगी। और क्लास जो होता है ना बहुत ही बेसिक स्तर से होता है। आप अगर मतलब एन सी ई आर टी भी नहीं पढ़े हैं ना तब भी वहाँ से समझ में चीज़ें आ जाती हैं। तो ये कोर्स का डिटेल था जो आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दी। तो आज शाम में हम जा रहे थे जामा मस्जिद, तो वहाँ के लिए तैयारी कर लिए। आज हम लोग जा रहे हैं जामा मस्जिद इफ्तार में और पूरी फैमिली साथ में जाएगी। तो मैंने सारे चीज़ को ना रेडी कर लिए हैं कि वहाँ पे इफ्तार करेंगे। तो मैंने खजूर ले लिए हैं क्योंकि रोज़ा खजूर से ही खोलते हैं। और एक बॉटल मैंने शरबत बना ली है और एक बॉटल मतलब सादा पानी ले लिए हैं, दो ग्लास ले लिए हैं, चम्मच और चाकू रख लिए हैं।
और दो प्लेट ले लेंगे। छोटी छोटी कटोरी ले लिए, बाकी ज़रूरत पड़ जाएगा क्योंकि पूरी फैमिली जा रही है, बच्चे भी हैं साथ में। और तरबूज को मैंने काट के रख लिया क्योंकि तरबूज ऐसे बहुत बड़ा सा हो जाएगा तो ले जाने में दिक्कत हो सकती है। बाकी फ्रूट्स को मैंने ऐसे ही रख लिया, ये वहीं पे काटेंगे क्योंकि टाइम से पहले जा रहे हैं ना तो वहीं पे आराम से बैठ के काटेंगे। तो मैंने सारे फ्रूट्स थोड़े थोड़े करके ले लिए क्योंकि इफ्तार ही करना है, फिर इतनी चीज़ें काफ़ी है। और बाकी चीज़ अगर कुछ और एक्स्ट्रा खाने का दिल करेगा तो वहाँ से भी ले लेंगे। तो आज हम पूरी फैमिली वहाँ पे जा रहे हैं तो आज का ब्लॉग मैं वहाँ का बनाऊँगी और जितना हो सकेगा ब्लॉग में चीज़ें कवर करने की कोशिश करूँगी। तो सारी चीज़ें निकालनी हूँ, अभी थोड़ा ये सब प्लेट वगैरह सूख रहा है, सूख जाएगा ना तो इसके बाद सारे बैग में रखूँगी। तो सबसे पहले मैं उस अभी ये सब चीज़ें एक, एक साथ रख दी ताकि भूलूँ नहीं, इसलिए ले लिया। और ये पन्नी भी रखी हूँ दो, क्योंकि ये सारे फ्रूट्स जब काटेंगे तो इसके जो छिलके वगैरह होंगे तो वहाँ पे मतलब गंदगी ना फैले, इसी में रख के और लेके आ जाएँगे, वहाँ पे डस्टबिन वगैरह में डाल देंगे। तो मुझे जितना अभी तक याद है सारी चीज़ें रख लिए, बाकी कोई चीज़ छूटेगा तो अभी मैं रख लूँगी। अभी पहले सबसे पहले रेडी हो लेते हैं, फिर इस चीज़ को बैग में डालेंगे। तो ये शाम का क्लिप है। आज जामा मस्जिद जा रहे थे इफ्तार के लिए। हम लोग हर साल एक दिन ज़रूर जाते हैं जामा मस्जिद, वहाँ पे बहुत से लोग आते हैं इफ्तार करने के लिए और बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज का प्रोग्राम था कि हम सब जाएंगे जामा मस्जिद और वहीं पे इफ्तार करेंगे और उसके बाद घर आएंगे। तो आज पूरी फैमिली हमारी गई हुई थी, तो हम वहाँ पे बैठ के फ्रूट्स वगैरह छील रहे थे। तो वहाँ पे और बहुत सी मतलब लोग आए थे। जब यहाँ पे आप लोगों को क्राउड दिख रहा होगा, ये मतलब पूरे रमज़ान ऐसी ही भीड़ होती है यहाँ पे और बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम लोगों ने यहाँ पे जाके यहीं पे इफ्तार वगैरह किए, सब कुछ वहाँ पे करने के बाद उसके बाद आए। यहाँ पे हमारी चाची जो हैं फ्रूट्स निकाल रही हैं सबके लिए, मतलब अलग-अलग प्लेट में करिए ताकि खाने में दिक्कत ना हो। उसके बाद हम लोगों ने इफ्तार वगैरह किया, वहाँ पे थोड़ी देर तक रुके हुए थे। उसके बाद आ गए थे घर, और घर आने के बाद की बाकी ब्लॉग है जो मेरी स्टडी का है। तो अब यहाँ पे हमारा लास्ट सेशन है आज का ब्लॉग में। तो यहाँ पे अभी मैं करूँगी भारतीय कला एवं संस्कृति। यहाँ से मैं एक चैप्टर कवर कर, मैं मतलब अभी एक चैप्टर कवर करूँगी। और ये जो भारतीय कला एवं संस्कृति जो मेरा बुक है ना, वो नितिन सिंघानिया सर का बुक है, बहुत ही अच्छा बुक है। यहाँ से मुझे चीज़ें बहुत ही अच्छे से समझ में आती है और ये बुक आपके लिए बहुत ही इनफ है। तो मैं अपने क्लास नोट्स के बाद मतलब जो स्टैंडर्ड बुक है वो भी मैंने ले रखा है, जो मुझे बहुत ही अच्छे से समझ में आती है चीज़ें वहाँ से। तो मैं बहुत ज़्यादा बुक नहीं पढ़ती, बट जितना मुझे सेलेक्टेड बुक है ना उतना मैं रखी हूँ, उसको मैं बार-बार पढ़ती हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपना लास्ट सेशन कंप्लीट कर लिया और अभी मैं जा रही हूँ सहरी की तैयारी करने। तो अभी सुबह के बज रहे हैं चार और मैं अभी करूँगी सहरी। तो उसमें मैंने बनाया रोटी।
दो रोटी अपने लिए बनाया और उसके बाद से मैंने बनाया अंडे की ऑमलेट। तो अभी खाएँगे रोटी, अंडे की ऑमलेट और खाने के बाद मैं नमाज़ पढ़ूँगी और उसके बाद से सो जाऊँगी और सुबह के लिए टेंशन फ्री, क्योंकि सुबह क्या होता है ना, थोड़ा लेट तक सोते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसलिए मैं अच्छे से रात को स्टडी कर ले रही हूँ और नींद भी नहीं आती। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल डाला मैंने, एक मिर्च डाले, दो अंडे डाले और इसके मैंने भुजिया बना लिया इजी सा मतलब जितना जल्दी सा हो जाए तो मैंने बना लिया, क्योंकि थोड़ा अच्छे से भूख लग रहा था इसलिए मैंने रोटी बना ली थी और अंडे की ऑमलेट बना ली थी। वैसे नहीं तो बाकी टाइम में खजूर अगर पानी वगैरह पी लेती हूँ, बस यही होता है। तो यहाँ पे अभी अपना सहरी करेंगे और उसके बाद से बाकी अब हम जाएँगे सोने। तो आप लोगों से फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट ब्लॉग में। तो आप लोग भी अपना बहुत ही अच्छे से स्टडी कीजिए। बाकी कोई भी चीज़ हो तो आप लोग मुझे भी बताएँ, आप लोग भी शेयर कर सकते हैं, मेरे से भी पूछ सकते हैं। तो चलिए आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.